विनेश जी और बज्रंग जी जो हैं परोदा हाउस आईड़ी तो यह उनका वेक्टिकत फैसला है पर्सनल चोईस है उनकी कि वो पार्टी में जाना चाहते हैं बाकी मेरा मानना यह है कि कई ना कई हमें त्याग कर देना चाहिए और बाकी जो अमारा जो अंदोलन था जो बेन बेटियों की लड़ाई थी वो उसको गलत रूप ना दिया जाए मैं अभी भी उस पर डटके खड़ी हूँ महिलाओं के लिए जो रैसलिंग में जो सोचन होता था और जो हमारा अंदोलन है वो अभी मेरी तरफ से बिलकुल जा रही है और बस मैं यही कहना चाहूंगी कि मैं हमेशा से रैसलिंग के लिए सोचती है यह रैसलिंग के हिद में काम करती है यह और हमेशा करती रहूंगी मेरे पास भी ओफर आए बड़े लेकिन मुझे यू था कि मैं जिस चीज से जुड़ी हूँ जो मैंने एक अच्छी शुरुआत की है मैं उसको पूरा लास तक लेकर जाऊं और जब तक जो है फेडरेशन हमारी क्लीन में हो जाती बैंड बेटियों का शोशन बंद में हो जात कि तो वो उनकी चोईस है उनको लगा कि उनको वहां बहतर दिखाई दे रहा है तो उन्होंने वो चीज फैसला लिया है आपको लगता है कि अब जो इशुज आपके थे जो आंदोलन के इशुज थे उसको पार्टी में लाएकर उठा पाएंगी वो देखो मैं ये कहना चा क्या उसदा कि लिए विए तो मैं ऋशींगे भारे में क्या करो मेरा मकसद ही नहीं है ना मेरा मकसद धाना शरू करा, जब से मेरा मकसद नहीं है कि मैं किसी पॉलिटिकल पारर्टीน sे हो बड़े यह origation कि इससे बेट्आ हो किसी इन्फ्लिवेंस लेकिन एसा नहीं था यो प्रचार में क्या आपका साथ रहेगा उनके साथ आप जाएंगी प्रचार करने के लिए देखो मैं तो अपना रेलवे में जोब करती हूं और जैसा बताया कि ना मैं किसी ब्यक्तिगत पार्टी से जुड़ी हूं ना मैं किसी पार्टी का मेरा से कोई हो मैं मेरी सिरफ लड़ाई एक ही आदमी से थी वो ब्रेजबूशन है कि उसकी उसने बहन बेट यूगा सोशन किया था तो लड़ाई मेरी उसी तक है मेरी किसी पार्टी से कोई ब द्वेश है जट्तिकत नहीं जाएंगे लोड मांगने के लिए देखो मैं पॉलिटिकल हुई नहीं वो मैं किसी स्पेशल पार्टी के साथ हुई नहीं तो